हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू आटो एलेक्ट्रिकल वर्ट फ्रेंट्स यह एक सिगना गाड़ी है और इसका जो ब्लोवर का जो सिस्टम है उसको मैंने खोल दिया हूं ताके आपको क्लियर दीखे ठीक है और देखिए यह यहां पर आठ पिन का आठ कपलर है यहां पर ठीक है यह देखिए यह है यeki फ्यूज बॉक्स निकल रहा है और इस फ्रकल करें यह बाहर चला घ Norwegian है तो ऑ professors listen विडियो मैं बना चुका हूं उसका 北 अवहां से देख सकते हैं त्थिके और यहां से यही है आज का ट्रॉक है यह इसमें 20 इसमें इसे और 20 वाइर के बारे में आज हम जाने भी तो फ्रेंडस मैंने इसको कनेक्ट कर दिया हो हसले ठीक यह लॉक हो गया है और यह वायर है GPS का ठीक है यह GPS का वायर है ये लो पे बुलू यह GPS का वायर है और उसके बाद यह देखिए उसके बाद यह जो है ग्रीन पे a black कलर का वैर है और इधर देखिए ये वाइट पे रेड मतलब जो जो की बोक्स निकल रहा है उसमें दिया 다양 alg Hey और दूसरा पीन में इधर दिया है वाइट पे रेड ये देखे ये वाइट पे रेड कलर कर दोनों यह ब्रा कर है रहे हैं और ऐससे दोनों यह डो अट्रविया को यह रेखर उसके बार्व Nat elles ग्रीन का बार एक का रहे है और यह दे कि यह lukam पर बुलू कलर का वायर और इधर देखें यह भी है ब्राउन पर बुलू कलर का वायर ठीक है और यह है EMS brake relay के pin number 87 से निकल रहा है ठीक है यह जो वायर है यह EMS brake relay से निकला है और यह direct चला जा रहा है EMS brake relay का निकला हुआ है और यह जाएगा direct ECM में है ECM का pin number 19 में जाएगा 19 में ठीक है यह वायर निकला है EMS brake relay के pin number 87 से और यह direct चला जाएगा ECM के pin number 19 में जे टू कनेक्टर का और उसके बाद से यह देखिए यह black पे yellow कलर का वायर है ठीक है और यह देखिए यह भी black पे yellow है ओके और जो black पे yellow कलर का wire है यह एक्सलेटर पैडल का ठीक है यह जो वायर है जो फ्यूज बॉक्स निकल रहा है यह वायर आया है जो ऑड़े जो वायर है यह चला गया डैरेक्ट by दा आयरेक्ट में ओके और उसके बाद तो फ्रेंस में यह जो black कलर का और ये देखिए यहां भी यह लूकर ग्लर का भा प्रमेंट रहे झाटकू कर यह देखिए यह घॉक्र्ण है यह घूडर में तो यह इसके पाद से यह वायर है यह यह बनातकτοामा पो, से और यह चला गया है डेरेक्ट इसी में यही देखिए ग्रिंग एक्साइटर पैडल से आ रहा है और यह चला जाएगा जर डेरेक्ट इसी इम में ओके और उसके बाद से आपको और यह दोनों हो गया इक्सेलेटर पड़ियल का उसके बाद से यहां पर एक ग्रेट पेक बुलू कलर का वायर है यह एक एंजिन लाइट ठीक है यह गया है डैरेक्ट मीटर बोड में यह चेकुलाइड है और यह आया है इसेएम से ठीक है और उसके बाद देखिए यह रेड पे येल्लो और यहां ब्हृट gespaek यह GPS का वायर है और उसके बाद से देखि एक फिन घाली दिया हुआ है उसके बाद से एक औरेंज पर ग्रीन कलर का वायर है ठीक है यहां देखिए घरी और ए और औरैंज पर ग्रीन है और जो अरींज पर ग्रीन है यह है stop light का ठीक है जो मीटर बोर्ड में stop light होता है ना वहां से तो यह wire है यह मीटर बोर्ड से आया है और यह direct चला गया है ECM में ओके और उसके बाद देखिए ग्रेपे येलो color का wire है और यह भी ग्रेपे येलो color का wire है और यह है instrument cluster से आया हुआ है ठीक है यह जो वायर है यह मीटर बोर्ड से आया हुआ है और यह है जो भेकल एट स्रीट सेंसर का जो output वायर होता है ना यह वह है ठीक है यह भी चला गया है यह जा करकर रूख गया है ठीक है यह भेकल spit sensor का output wire है और यह चला गया है डिरेक्ट मेटर ब无ड में यह वाटर इन-f extrem emesis эlita i8 sensor से उसके बात से यहां पर तीन वायर है देखिए एक ग्रे पे बुलिया फिंक परुल्लू है ये सवर्फ पिंक पर बुलू है और उसके बात से यह बुलू पर घृम है और यह भी दूंस vrais यह तीनों GPS का है ठीक है जो लिफ्ट साइड में जहां केविन में लाइट लगता हेड लाइट वहाँ पे देखिएगा जगह जो दिया हूए हेड लाइट का वहाँ पे एक GPS लगा हुआ है यह तीनों वायल उसी GPS में चला गया है ठीक है तो फ्रेल्स आज का ये जो कनेकटर है ये कंपलीट हो गया और धाय जा गाज चार कनेकटर पर मेरा विडियो अपलोड हो गया है अर रह गया यहां पर एक 20 पीन का कंपूडनक्टर है और ये इसमय लाएं घा ठीक है और उसके बासे रह जागा ये और एक ये ठीक है ये दू कनेक्टार रुख गया है इस पर भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा एक एक वायर पर ठीक है